हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, नमस्ते। बड़े भाई बहनों को चाय पास, छोटों को ढेर सारा प्यार। मैं शबनम स्वागत करती हूँ अपने न्यू ब्लॉग में आप सभी का। तो आज है Karva Chauth, आप सभी को Karva Chauth की ढेर सारी शुभकामनाएं। तो टाइम होगा चार बजे का, तो चार बजे से ही हम लोगों ने खाना बनाना स्टार्ट कर दिया था। तो यहाँ पर पापा आज मेरे लाए थे फूल, जो कि लौके के फूल हैं। तो हम उन्हीं का कोफ्ता बना लेंगे, क्योंकि खाली में अगर रख देंगे तो सुबह तक ये ख़राब हो जाएंगे। तो उसी की सब्जी बना लेंगे और पूड़ी कचौड़ी और थोड़े से आलू कौर लेंगे। तो यहाँ पर हमने बनाना शुरू कर दिया है कोफ्ता। तो कोफ्ता पहले बना लेते हैं, उसके बाद में हम पूड़ी कचौड़ी बनाना शुरू करेंगे। तो वीडियो में दोस्तों बने रहिएगा और जो भी दोस्त हमारे चैनल पर न्यू आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो आज का दिन हम औरतों के लिए तो बहुत ही खुशी का दिन है, क्योंकि साल भर में एक ही दिन ऐसा पड़ता है जो हम लोग उपवास रखते हैं और वो भी रखते हैं अपनी पति की लंबी उम्र के लिए। और पूरा दिन हम लोग भूख भूखे प्यासे रहकर पूरा दिन व्रत करते हैं। तो आज तो बहुत ही थक गए थे, पूरा दिन सुबह से ही लगे थे काम पर, साफ सफाई की, उसके बाद में खाना भी बनाना पड़ा था सुबह का, जो कि हमने वीडियो में नहीं आप सभी को दिखा पाया है। वो वाला वीडियो हम बाद में आप सभी के साथ शेयर करेंगे, ये वाला हम पहले शेयर कर रहे हैं। आज बहुत ही खुश रहे, पूरा दिन बहुत ही खुश रहे। तो सारे काम खुशी खुशी हो गए, सारे कर डाले हमने काम। तो थोड़ी सी थकान आ गई थी, क्योंकि भूख तो नहीं लगी थी, पर प्यास लगने लगती है। तो जब तीन बजे के बाद का टाइम आता है तब प्यास लगने लगती है, तब हमको प्यास बहुत तेज़ से लगने लगी थी। तो इसी वजह से थोड़ा सा उदास उदास चेहरा हो गया था। और वैसे तो आज बहुत ही खुश थे। तो आज हमने गैस चूल्हा बाहर निकाल लिया है रसोई से, जो कि हमने बरामदे में रख लिया है, क्योंकि आज बैठ कर खाना बनाएंगे। खड़े होने में बड़ी ही दिक्कत हो रही थी, बहुत ही मेरे पैर दर्द कर रहे थे। तो आज बैठ कर आराम से खाना बनाएंगे। तो इधर निकाल लिया था सारे, तो ढेर बीच में बैठकर आराम से बनाएंगे। और रसोई में थोड़ी कम जगह पड़ जाती है तो वहाँ पर बन नहीं रहा था, तो इधर ही पूरा खाना आज बनाएंगे। तो और आज काम करके सारा फिर उसके बाद में नहा धोकर तैयार हो गए थे, क्योंकि तैयार होना तो आज बनता है, पूरा दिन तैयार होकर रहे, क्योंकि क्योंकि कोई त्यौहार या कोई काम आता है तो बहुत ही सबको खुशी होती है। तो तैयार हो जाओ अच्छे से तो बहुत ही अच्छा रहता है। तो आज हमने ये न्यू वाली साड़ी भी पहन ली थी, ये मैंने पिछली साल Karva Chauth पर ली थी। तो कोरी तो नहीं थी, फिलहाल दो तीन बार हम पहन चुके हैं, लेकिन ये हमको अच्छी लगी तो यही वाली हमने पहन ली, सिल्क की साड़ी है। तो अब की बार हमने न्यू साड़ी भी नहीं खरीद पाई है। वैसे हम हर बरस साड़ी एक ज़रूर ले लेते हैं न्यू, वो हम दिन में पहन लेते हैं। तो इस बार हमने नहीं ले पाई थी, तो इसीलिए ये वाली हमने पहन ली साड़ी, पिछली साल वाली।
और शाम को हम दूसरी साड़ी पहनेंगे, जो कि वो मेरी शादी वाली साड़ी है जिससे हमारी शादी हुई थी। तो वही वाली हम साड़ी शाम को पहनते हैं जिससे हम करवा पूजते हैं, तो वही वाली शाम को दोबारा से पहन लेंगे। और तब तक के लिए दिन में हमने ये वाली साड़ी पहन ली थी। और वैसे हम इस वर्ष दूसरी साड़ी पहनना चाहते थे, क्योंकि इस साल मेरी सातवीं Karva Chauth थी, तो हमने सोचा था कि दूसरी साड़ी पहन लेंगे। लेकिन इस वर्ष सूख बूढ़े हुए हैं तो सबने मना कर दिया, कहा कि इस साल दूसरी नई साड़ी रहने दो पहनने के लिए, क्योंकि गांव में सारे लोग मनाते हैं कि सूख वूख बूढ़े हों तो ना कोई नई चीज़ हमने ली थी इसीलिए, और ना ही नई चीज़ कोई पहनेंगे हम। जो पिछली साल हमने पहना था वही हम इस साल भी पहन लेंगे। अब अब की साल से हम न्यू साड़ी पहनेंगे। गांव में है ना कि छोटी छोटी बातों को सारे लोग मनाते हैं, तो जो हमारे बूढ़े बाड़े हैं, बुआ उआ जो भी हमारी बताती हैं वही सारी चीज़ें करते हैं। उसी हिसाब से हम लोग पूजा भी करते हैं, नए तरीके से बिल्कुल भी नहीं करते हैं। जैसे हमारे पहले सारे लोग पूजा वूजा करते थे उसी तरीके से हम अब भी कर रहे हैं पूजा को। आजकल सारे लोग नए तरीके से पूजा करते हैं, तो हमारे यहाँ जो पहले से जिस तरीके से पुराने हिसाब से की जाती है पूजा Karva Chauth की, तो हम उसी तरीके से करते हैं। अभी हमने नए तरीके से की भी नहीं है पूजा, तो उसके बारे में हमको जानकारी भी नहीं है। और सारे लोग मना भी कर रहे हैं कि ऐसे ही करो जैसे पहले सारे लोग करते हैं। तो हमारी सब्जी बन गई है, तो इधर हम लोग पूड़ी कचौड़ी बनाने लगे थे। तो कचौड़ियाँ हमारी थोड़ी सी बन भी गई हैं, जो कि हम लोगों ने आलू की कचौड़ी बनाई है। तो थोड़े से आलू बचा लिए थे, वो कौने के लिए रख लिए हैं, और पूड़ी हम लोग बना लेते हैं। और सात पापड़ हमने पहले से बना लिए हैं, सात पूड़ी जो हमने पूजा के लिए निकाल ली हैं वो पहले से ही बना ली हैं और चढ़ाकर आरोही को दे दी है पूड़ी खाने के लिए, क्योंकि आरोही को भूख लगी है। बच्चे जो जो होते हैं ना घर में, तो पहले से ही मांगने लगते हैं, तो उनको देना पड़ता है। तो पहले से ही हमने बनाकर उधर रख लिए हैं निकाल कर। मेहंदी भी हमारे हाथों में बहुत अच्छे से रची थी, क्योंकि हमने मेहंदी कल ही रख ली थी। एक हाथ में दिन में रखी थी और एक हाथ में शाम को हमने बिटिया से, अपनी दीदी की बिटिया से रखवा ली थी। तो एक हाथ में तो रखते हुए बन रहा था, एक हाथ में नहीं बन पाया था। और एक सी ही हमने डिज़ाइन बनाई, जो कि हमने आगे वीडियो में दिखाया है आप सभी को कि एक सी ही हमने डिज़ाइन बनवाई है हाथों में। और हमारा खाना बन जाए उसके बाद में बस हम तैयार होने में लग जाएंगे, क्योंकि तैयारियां भी बहुत सारी करनी हैं। तो इधर हम पहले अपना पैरों में रंग लगा लेते हैं। तो हमने डिजाइनर रंग लगाया है, बहुत ही अच्छा डिज़ाइन बनाया है पैरों में, तो फूल वाली डिज़ाइन बनाई है। तो टाइम भी लग गया था थोड़ा सा, क्योंकि डिज़ाइन डिज़ाइन किसी में भी बनाओ तो उसमें टाइम लग जाता है। तो पहले से ही हम तैयार होने में लग गए हैं। और जो हमारा करवा अरवा है, जो कि हमारी मम्मी ने भेज दिया था पहले साल ही, वो हमने निकाल कर रख लिया है। उसमें जो भी है मतलब सामान रखा जाता है, हमारे यहाँ तो चूरा रखे जाते हैं और कच्ची वाली मिठाई रखी जाती है, जो कि गुड़ जिसे हम बोलते हैं।
तो वो हमने सारा काम अपना कर लिया है, रेडी कर लिया है और थाली भी सजा ली है। बस हमको सिर्फ चांद निकलने का इंतज़ार है। तो इधर हम यहाँ पर जहाँ पर पूजा करेंगे, तो यहाँ पर मशीन रखी थी, उसको हमने थोड़ा सा पीछे खिसका दिया है, तो यहीं पर हम पूजा कर लेंगे। और लीप लिया है फिर से दोबारा से। तो यहाँ पर हम बना रहे हैं चंदा मामा, तो इनको हम बना लेते हैं। तो और बहुत बढ़िया तरीके से हमने बनाए हैं चंदा मामा, क्योंकि हमारी कला जो है बहुत ही अच्छी है, पर अब थोड़ा सा कमज़ोर हो गया है जब से दिमाग इधर उधर रहने लगा है। थोड़ा सा शादी के बाद है ना, थोड़ा सा दिमाग इधर उधर चलने लगता है, तो जो पहले से काम सीखे हो वो भूलने लगते हैं। तो इधर हमारी थाली वाली तैयार हो गई है और पूजा के लिए हम रेडी हो गए हैं। तो हम इधर चल रहे हैं, पूजा करेंगे। तो जो हमने ये एक दूसरा सा चांद जैसा बनाया है कुड़रिया टाइप में, पांच कुड़रिया बनाई हैं, उस पर हम कलश रख देंगे। और थोड़े से हमने मतलब नाज के दाने रखे जाते हैं, तो गेहूं रख लिए हैं और गोबर रखे हैं, सात गोबर के गोले जैसे बना लिए हैं और पड़ोर के सात गोले बना लिए हैं, तो उनको भी रख लिया है साथ में, क्योंकि जैसे सारे लोग बताते हैं उसी तरीके से हम पूजा करते हैं अपने गाँव के तरीके से, क्योंकि कुछ भी हमने नया नहीं किया है, तो इसी वजह से वैसे ही कर रहे हैं पूजा।
हिलाओ ना भाई। अरे छोड़ो हमें, छोड़ो हिला रहे। अरे हमें छोड़ दो भाई, अरे हमें पकड़ ले ये उठाओ दुनिया। अरे हमें छोड़ दो, हल जाती है मानते ना। थोड़ा थोड़ा वही आई हटा दियो, हाथ ना हटाओ, जो का बर्तन धोने वालों रखो ना। नहीं
तो आरती उरती सारी चीज़ें रख ली हैं और फल भी हमने मंगवा लिए थे। तो नौ बजने वाले थे तभी से हमने पूजा करना स्टार्ट कर दिया था। हमने कहा जब तक चांद ऊपर आएगा तब तक हमारी पूजा हो जाएगी, चांद दिख जाएगा, क्योंकि हमारी छत है ना थोड़ा सा अंदर को पड़ जाती है गांव में, और सारे मकान जो दो मंजिल बने हैं तो उन्हीं में चांद छिपा था। तो हमने कहा तब तक ऊपर आ जाएगा चांद जब तक हम पूजा करेंगे। और पूजा और पूजा करने की सारी तो विधि हमको मालूम है, लेकिन फिर भी हमारी बुआ हुआ जब भी हम पूजा करते हैं तो बैठती हैं पास में ही और बताती रहती हैं कि कोई अगर कमी हो तो बता देती हैं कि इस तरीके से करो पूजा या वैसे ऐसे करो या वैसे करो, तो बता देती हैं। तो बुआ भी बैठी थी यहीं पर, लेकिन बुआ ने व्रत नहीं रखा था क्योंकि इस बार उनकी तबीयत थोड़ी सी ठीक नहीं थी, तो इसीलिए उन्होंने नहीं रखा था।
मैं ना लाओ तो मैं पकड़ूंगा,
सारे लोगों ने रखने भी नहीं दिया, क्योंकि अगर दिन भर भूखी प्यासी रहेंगी तो कहीं ज़्यादा ना तबीयत ख़राब हो जाए, तो उन्होंने व्रत इस साल नहीं रखा था। वैसे हर वर्ष वो भी व्रत रखती हैं, साथ में ही हम लोग पूजा करते हैं दोनों लोग। और हमने कलश के ऊपर भी एक दीपक जला लिया है और आरती हमने अलग से जलाई है। और कलश में हमने चूरा मिठाई भरे भर लिए हैं, जो कि हमारे यहाँ कलश में चूरा मिठाई ही भरे जाते हैं, तो उसी तरीके से हमने रखा है। चूरा मिठाई भर लिए हैं और जल अलग से हमने लोटे में ले लिया है।
और एक फ़ोटो भी हमने मंगवा लिया था, उसमें कथा भी दी जाती है, तो कथा भी हमने पढ़ी थी। वो ज़्यादा बड़ा हो जाता वीडियो, इसीलिए आप सभी के साथ हमने नहीं दिखाया है। तो कथा को भी हमने पढ़ लिया था। और यहाँ पर हमने सिंदूर लिया है, तो इसको सिंदूर को हम पहले गौर में लगाएंगे। तो हम लोग यहाँ पर बदल रहे थे सुहाग, मतलब इनसे ले रहे थे। वो जो सुहाग लेने वाली एक रस्म नहीं की जाती है, उसी तरीके से सात बार में हमने मांग में लगाया था। और आज हमारी आरोही को भी नींद नहीं आ रही है, तो ये भी बहुत ही परेशान कर रही थी पूजा करने में। कहीं तो ये फल उठा लेती थी, कहीं कुछ और जो भी रखे थे वो नहीं ले रही थी। तो इनके पापा बोल भी रहे थे कि वो रखे हैं तो वहाँ से लेकर आओ, लेकिन ये बिल्कुल यहीं पर बैठी रही, देख रही थी सारी चीज़ें कि कैसे पूजा कर रही है मम्मा। अब हमारी पूजा हो गई है, अब सिर्फ चांद देखना बाकी रह गया है। तो चांद को भी देखकर इनको खिला देते हैं और हमको भी ये पानी पिला देते हैं। तो इधर हमने पैर वैर छू लिए हैं, अब चलते हैं छत पर। तो छत पर आप सभी को दिखाते हैं कि चांद निकल आया है। तो चांद बहुत ऊपर आ चुका था, तो बहुत देर से हम लोग छत पर आए थे। तो इंतज़ार ख़त्म, अब आगे जो भी होता है वो आप सभी को दिखाते हैं। तो आज कैमरे के आगे पहली बार ये मतलब पानी आनी हमको पिला रहे थे, तो थोड़ी सी झिझक सी लग रही थी। तो इधर हम पहले चंदा मामा को जो जल होता है ना, जल रखा था वो छोड़ देते हैं और उसके बाद में ये हमको पानी पिलाएंगे। तो थोड़ी सी हंसी भी आ रही थी <laughs> क्योंकि जो हमारी नथुनी है ना, वो नथुनी बड़ी होने की वजह से वो पहले मुंह के आगे ही आ जाती है, तो उसको उठाकर ही सारी चीज़ें खिलानी पड़ती हैं। और हमारे यहाँ है ना कि पैर जब भी पति के छुए जाते हैं KarvaChauth वाले दिन, तो उनको मतलब पैसे भी दिए जाते हैं। तो हमने पैसे भी दिए थे, तो हमने अपने हिसाब से ही दे दिए थे। तो इधर हम नीचे आ गए हैं, अब खाएंगे खाना। तो खाना खाना हमने शुरू कर दिया है। और आरोही के पापा ने पहले ही खाना खा लिया था, क्योंकि हमने उनको खिला दिया था, भूखा नहीं रखना चाहते थे। तो आज का ब्लॉग दोस्तों हम यहीं पर ख़त्म करते हैं। आज का ब्लॉग कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना। और जो भी दोस्त हमारे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। कल फिर मिलेंगे एक नए ब्लॉग के साथ में, तब तक के लिए आप सभी दोस्तों को नमस्ते।